नमस्कार दोस्तों, और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इनकम टैक्स के नए पोर्टल के टोटल ओवरव्यू के बारे में, यानी कि क्या कुछ नए फीचर्स हमें अब इस इनकम टैक्स के नए पोर्टल पर देखने को मिलेंगे। अगर हम कंपैरिजन करें हम इनकम टैक्स के जो हमारा पुराना लेआउट था, पुराना जो हमारा प्रीवियस वर्जन जो चल रहा था इनकम टैक्स रिटर्न फाइलिंग के या उसका जो पोर्टल था उस पोर्टल पे, और जो ये जो नया पोर्टल आया है जिसका नाम इन्होंने दिया हुआ है ई फाइलिंग 2.0 का। तो टोटल डिस्कस हम सारी प्रैक्टिकली डिस्कस करेंगे लॉगिन करने से पहले के और लॉगिन करने के बाद में भी हम किस तरीके से हम 26 AS को हम डाउनलोड कर सकते हैं, किस तरीके से हम हमारे खुद की इनकम टैक्स को रिटर्न को फाइल कर सकते हैं, टोटल स्टेप इस नए पोर्टल पर क्या-क्या दिए हुए हैं। दोस्तों वैसे तो 90% लगभग फीचर्स है वो हमारे जो पुराने पोर्टल पे अवेलेबल थे वो सभी सेम है, लेकिन उनका थोड़ा बहुत लेआउट चेंज कर दिया गया है। और आप देख रहे हो नए पोर्टल पे कुछ इस तरीके के कलर कॉम्बिनेशन भी, भी चेंजिंग हुई है, जो कि आपको लगभग जीएसटी के पोर्टल के समथिंग देखने को मिलेगी। तो हम बात करते हैं सबसे पहले ओवरव्यू की। दोस्तों आपसे देखो, सबसे पहले अगर आप इस पोर्टल पर आप जाते हो, यानी कि इस यूआरएल के साथ, जो जो हमारा पुराना यूआरएल था प्रीवियस वर्जन का वो था income tax India e filing dot G O V dot in, और जो नया एड्रेस इसका आया नए पोर्टल का तो वो कुछ इस तरीके से है income tax dot G O V dot in का। तो यानी कि सबसे पहले एक तो यूआरएल में इन्होंने चेंजिंग कर दी है, और उसके बाद में अगर बात करें इसके डैशबोर्ड की, तो डैशबोर्ड में कुछ पुराना वर्जन कुछ इस तरीके से आपको नजर आता था, जो कुछ आपको लिंक्स यहाँ पर इस तरीके से अवेलेबल थे, और अब इनको अलग एक मेन्यू बार में अलग से पट्टी पे इसको डिजाइन कर दिया गया है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके होम पेज की। होम पेज पे आपको कुछ इस तरीके की स्लाइड नजर आएगी, जैसे ई फाइलिंग 2.0 है, इसमें टोटल आपको view guide tours for the new portal. अगर आप इस पे क्लिक करोगे तो इसके अंदर आपको पूरी details है जो सारी यहाँ पर देखने को मिलेगी,
Hello. Welcome to this introductory video on the all-new e-filing portal.
तो आप इसको view कर सकते हो।
This video
और उसके बाद में अगर हम बात करें नए पोर्टल के वापस पे, तो उसके बाद में कुछ इस तरीके का my profile है, अपडेट your profile अगर आप चेक कर सकते हो तो आप प्रोफाइल यहाँ पर चेक कर सकते हो, क्योंकि आप जो भी आप प्रोसेस करोगे तो सबसे पहले आपको लॉगिन करना पड़ेगा। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो ये हमारे से लॉगिन की प्रक्रिया को पूछेगा। हम इस प्रक्रिया पर भी हम जाएंगे तो सबसे पहले हम स्टार्टिंग पे जो इंटरफेस जो होम पेज पे इनके दिए गए उन पे हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके का ask your ask we answer, यानी कि आपका क्वेश्चन एंड आंसर का भी स्टेप चलता रहेगा इस पे। और उसके बाद में filing your ITR easier than ever before से फाइल योर आईटीआर, तो यहाँ तक पहुंचने के लिए आपको अपने लॉगिन तो करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से ई वेरीफाई है इनकम टैक्स के लिए, लिंक आधार का है, आप अपने जान सकते हो लिंक आधार हुआ कि नहीं है, ई पे टैक्स कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके की यहाँ पर ये बटन भी डिजाइन किए हुए हैं।
और उसके बाद में यहाँ पे जो स्टार्टिंग पे इंडिविजुअल एचयूएफ रिटर्न फाइलिंग के लिए, उसके बाद में अगर आपको सैलरी यानी कि इंडिविजुअली पर्सन सैलरी एम्प्लॉय वाला अगर कोई रिटर्न फाइल करता है तो उसके बारे में टोटल टैक्स का स्लैब क्या रहेगा, टोटल रिटर्न फाइल करने की जो गाइडेंस है वो यहाँ पर स्टेप टू स्टेप इनको बताई गई है। जैसा हम इस पर क्लिक करते हैं guidance to file tax return पर, तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस नजर आएगा। भी I T R one user manual या फिर I T R to अगर फाइल कर रहे हो, I T R four है, I T R, यानी कि सब अलग अलग I T R के लिए ये इसको यूजर मैनुअल दिया हुआ है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ओवरव्यू दिया हुआ है भी आपको कौन कौन से स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे, किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट रहती है इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने के लिए। तो यहाँ पर आपको पूरा यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट के साथ ये पूरा ओवरव्यू दिखाया गया है भी आपको कौन कौन से स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे अगर आप अपने खुद से इनकम टैक्स की रिटर्न को फाइल कर रहे हो तो। तो ये सारी गाइडेंस आपको यहाँ पर मिल जाएगी। और उसके बाद में काफ़ी सारे इसमें इंडिविजुअल के अंदर, उसके बाद बिजनेस या प्रोफेशन की अगर रिटर्न आप फाइल कर रहे हो तो उसके बारे में भी सारा टैक्स का स्लैब है और उसको रिटर्न फाइल करने की जो प्रक्रिया है उसके बारे में सारा आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद सीनियर या फिर सुपर सीनियर सिटीजन्स के बारे में, नॉन रेजिडेंट्स के बारे में या फिर एचयूएफ की रिटर्न के बारे में। तो ये तो था इंडिविजुअल के लिए। उसके बाद में कंपनी की अगर आते हैं तो डोमेस्टिक कंपनी के लिए या फिर फॉरेन कंपनी के लिए क्या प्रोसेस रहेगा, उसकी गाइडेंस क्या रहेगी रिटर्न फाइल करने के लिए। तो ये सारा आपको लॉगिन करने से पहले ही आपको इसके डैशबोर्ड पर मिल जाएगा। तो इस तरीके से आपको ए ओ पी है, बी ओ आई है, ट्रस्ट है, ए जी पी की है, फर्म की है या फिर लोकल अथॉरिटी की है, तो कुछ इस तरीके से आएगी। उसके बाद में टैक्स प्रोफेशनल, अगर आप चार्टर्ड अकाउंटेंट की रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो तो आप रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हो। जैसा कि आप अगर रजिस्ट्रेशन पे करोगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का स्टेप बाय स्टेप गाइड आपको देखने को मिलेगा भी किस तरीके से आप कर सकते हो। लेकिन ये सारी प्रक्रिया आपको लॉगिन करने के बाद ही मिलेगी। तो यहाँ पर आपको केवल स्टार्टिंग में स्टेप आपको देखने को मिलेगी बिल्कुल स्क्रीनशॉट के साथ। उसके बाद में डाउनलोड का ऑप्शन आपको मिल जाएगा यहाँ पर, जो भी आपकी रिटर्न फाइल करने की जो यूटिलिटी है I T R one से लेके I T R seven तक की रिटर्न फाइल करने के लिए। और अब हम बात करते हैं, अगर हम इसको लॉगिन करते हैं तो लॉगिन करने के बाद में इसका ओवरव्यू हमें किस तरीके से शो होगा। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर है कि इसमें इनकम टैक्स के लिए कॉल का एक ऑप्शन दे दिया गया है जो कि पुराने पोर्टल पर अवेलेबल नहीं था। तो इसके अंदर आपको काफ़ी सारे टोल फ्री नंबर्स वगैरह यहाँ पर देखने को मिलेंगे। आपके अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप इनसे टोल फ्री नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हो। तो अब हम बात करते हैं लॉगिन की। तो दोस्तों अगर हम लॉगिन की बात करें तो लॉगिन की प्रक्रिया में जैसे आप लॉगिन करोगे, अगर आपका पैन नंबर रजिस्टर्ड है तो आप लॉगिन करना है, अगर आपने फर्स्ट टाइम रिटर्न फाइल कर रहे हो तो आपको अपना पैन नंबर को रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो अब हो सकता है कई बार जैसे कि आप लॉगिन पे क्लिक करोगे तो लॉगिन में आपकी काफ़ी सारी लोडिंग लेता है, क्योंकि अभी पोर्टल नया है, काफ़ी कुछ इस पे अपडेशन अभी भी चल रही है, तो लॉगिन की प्रक्रिया में हो सकता है थोड़ा बहुत आपको टाइम लग सकता है। तो मैंने सेकंड स्टेप पे यहाँ पे मैं इसको लॉगिन कर लेता हूँ।
और इसको मैं कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। तो पोर्टल पर लॉगिन होने के बाद कुछ इस तरीके का लेआउट हमारे सामने आएगा और इसमें आपको यहाँ पर कुछ डिटेल्स मिलेगी। जैसे कि यहाँ आप देख रहे हो यहाँ पे भी 65% जो आपकी प्रोफाइल्स है वो कंप्लीटेड है। तो अगर हम इसको 100% कंप्लीट कर लेते हैं तो कुछ और ज़्यादा सर्विस है वो हमारे हमें मिलनी शुरू हो जाएगी। तो उसके बाद में यहाँ पर टैक्स डिपॉजिट की डिटेल्स के लिए रिसेंट फाइल रिटर्न्स जो हमने अभी भी जो प्रीवियस जो भरी हुई है उनकी डिटेल देखने के लिए, टोटल इनकम वगैरह उनकी क्या कुछ थी, तो पेंडिंग एक्शन क्या है, रिसेंट फॉर्म फाइल क्या है, तो कुछ इस तरीके की फैसिलिटी आपको यहाँ पर मिलेगी। तो अब उसके बाद में अगर हम जाएं ई फाइल पे, तो ई फाइल पे जाने के बाद आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, इनकम टैक्स रिटर्न का और इनकम टैक्स फॉर्म का। तो हम जैसे हम इनकम टैक्स रिटर्न पर जाएंगे तो फाइल इनकम टैक्स रिटर्न का ऑप्शन हमें मिलेगा इंडिविजुअली रिटर्न फाइल करने के लिए। तो जैसे हम इनकम टैक्स की अगर रिटर्न को फाइल करें तो सबसे पहले हम कुछ स्टेप, कुछ टास्क हमें फॉलो करने पड़ेंगे जो कंप्लीट करने के बाद ही हम नेक्स्ट स्टेप पर जाएंगे। जैसा कि हमारा फाइनेंशियल ईयर 2021-22 है करंट असेसमेंट ईयर के लिए, तो अब करेंगे और उसके बाद में हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। तो उसके बाद में दो ऑप्शन हमें यहाँ पर देखने को मिलेंगे, भी select mode for filing, online या फिर ऑफलाइन। तो दोस्तों ऑफलाइन तो अभी तक हम HTML utility के अकॉर्डिंग हम कर ही रहे थे, डाउनलोड करके बाद उसमें सारी सबमिट करने के बाद हम फाइल को अपलोड कर लेते थे XML को। अब हमें ऑनलाइन की भी एक फैसिलिटी मिल गई है जो कि अभी इसी नए पोर्टल पर ये अवेलेबल हुई है ऑनलाइन के लिए। हम अगर ऑनलाइन पर क्लिक करें और प्रोसेस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ITR 1 तो कुछ इस तरीके का असेसमेंट ईयर 2021-22 के लिए ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आप इसी के लिए करना चाहते हो तो आप स्टार्टिंग न्यू फाइल पर क्लिक करेंगे और उसके बाद में आपको यहाँ पर अपने रेटिंग रिटर्न के अकॉर्डिंग ये कुछ सेलेक्ट करना पड़ेगा। अभी आप इंडिविजुअल भी हो, HUF हो या फिर अदर्स हो, तो अदर में आप जाओगे तो आपके सारी ये कंपनी के लिए, पार्टनरशिप के लिए काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। अगर हम बात करें इंडिविजुअल की तो हम इंडिविजुअल पर क्लिक करेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। तो जैसे हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको अपनी जो रिटर्न का फॉर्म है वो सेलेक्ट करना पड़ेगा। ज़्यादातर इंडिविजुअल की कंडीशन में ITR 1 को फाइल किया जाता है। हम ITR 1 को करेंगे और प्रोसेस विद ITR 1 को सिलेक्ट करेंगे। तो उसके बाद में हम ITR 1 for individual being residence other than not individual, कुछ इस तरीके की आपको यहाँ पर ये इंफॉर्मेशन मिलेगी, सारा आपको यहाँ पर पढ़ना है और उसके बाद में आपको लेट्स गेट स्टार्ट पर क्लिक करना है। तो जैसे क्लिक करेंगे तो उसके बाद में आपको अपने रिटर्न के अकॉर्डिंग इसको टिक मार्क करना होगा, जैसे कि taxable income is more than basic exemption limit. तो ज़्यादातर फर्स्ट कंडीशन पे ही होता है ये टैक्सेबल, अगर हमारी जो लिमिट है टैक्सेबल इनकम ज़्यादा है तो हम उसको इसलिए ITR 1 को फिलअप करते हैं। हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और उसके बाद में कुछ इस तरीके की इंफॉर्मेशन आएगी आपके सामने, ये पॉपअप ओपन होएगा, we we have a pre filed your return based the information available with the income tax department, please confirm that the details each section for correct to process. भी आपकी सारी इंफॉर्मेशन बिल्कुल सही है तो आप कंटिन्यू कर सकते हो। तो और उसके बाद में सारा आपको पर्सनली एक टू स्टेप आपको यहाँ पर कुछ मिलेंगे, जैसे कि पर्सनल इन्फॉर्मेशन की डिटेल फिलअप करने के बाद आपको ग्रॉस टोटल इनकम की इन्फॉर्मेशन देनी होगी, टोटल डिडक्शन आपकी जो भी है, उसके बाद में टैक्स ऑलरेडी आपने कितना पे किया हुआ है या फिर आपकी टोटल टैक्स की लायबिलिटी कितनी बन रही है। तो ये पांच जो टास्क है ये आपको कंप्लीट करने होंगे अगर आप खुद से रिटर्न की फाइलिंग कर रहे हो तो डायरेक्ट पोर्टल पर जाके। और ये स्टेप आपको यहाँ पर ऊपर भी नजर आ रहे होंगे सारे ये, जैसे कि पर्सनल इन्फॉर्मेशन कंप्लीट करने के बाद आपको ग्रोस टोटल इनकम को फिलअप करना है, उसके बाद में टोटल डिडक्शन आपकी रहेगी, टैक्स पेड रहेगा या फिर आपकी टैक्स लायबिलिटी कितनी बन रही है। तो कुछ इस तरीके की इन्फॉर्मेशन बेसिक आपको कंप्लीट करनी होगी। तो ये सारा स्टेप आपको यहाँ से फॉलोअप करना पड़ेगा। अगर आप अपना छब्बीस एस यानी कि कितना TDS आपका कटा हुआ है उसकी डिटेल अगर आप देखना चाहते हो तो आपको फाइल पे जाना होगा, इनकम टैक्स रिटर्न पे फाइल पे जाना होगा और उसके बाद में ऑप्शन दिखाई आपको देगा व्यू फॉर्म 26 AS। हम इस पर क्लिक करेंगे छब्बीस एस पे और छब्बीस एस पे जाने के बाद हम कंफर्म करेंगे और उसके बाद की जो प्रक्रिया है वो सेम वही प्रक्रिया हो जाएगी जो हम प्रीवियस पोर्टल पर करते आ रहे थे। एग्री करेंगे और प्रोसेस पे क्लिक करेंगे और उसके बाद में हम जो असेसमेंट के लिए देख रहे हैं व्यू टैक्स क्रेडिट छब्बीस एस और उसके बाद में हमें जो सेलेक्ट असेसमेंट ईयर करना है, कौन से असेसमेंट ईयर का हमें चेक करना है और उसके बाद में ये, क्योंकि ये यहाँ तक का जो प्रोसेस है TDS में छब्बीस एस का देखने के लिए वो सेम ही है जैसा कि हम प्रीवियस पोर्टल से देखते आ रहे हैं। तो वापस हम चलते हैं पोर्टल पे। अब उसके बाद में आपको income tax form, file income tax form आपको देखना है, तो ये सारे फॉर्म की डिटेल्स आपके सामने ओपन हो जाएगी। कुछ इस तरीके से टैक्स एग्जाम्स एंड रिलीफ्स किया है, टैक्स एग्जाम्स एंड रिलीफ्स, तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे बिल्कुल सेक्शन भी दिए हुए हैं, फॉर्म का नंबर भी यहाँ पर दिया हुआ है, तो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर अवेलेबल करवा दी गई है। और उसके बाद में अगर आप चार्टर्ड अकाउंटेंट के थ्रू अगर आप रिटर्न फाइल करवा रहे हो तो आप अपने सीए को भी यहाँ पर ऐड कर सकते हो। जैसा कि अब यहाँ पे नो एक्टिव सीए फाउंड आ रहा है, तो आप इसमें ऐड सीए पे क्लिक करोगे तो ये मेंबरशिप नंबर वगैरह सारा कुछ उनकी डिटेल्स सबमिट कर सकते हो। उसके बाद में सर्विस के अंदर जो आपका रिफंड का अगर कोई इश्यू आ रहा है तो कुछ इस तरीके से सर्विस में आपको ये सारी ऑप्शन मिलेंगी। पेंडिंग एक्शन में कोई वर्क लिस्ट है, रिस्पॉन्स टू आउटस्टैंडिंग डिमांड्स है, ई प्रोसेसिंग है, तो कुछ इस तरीके से पेंडिंग एक्शन में है। ग्रीवेंस में भी आपको सबमिट ग्रीवेंस या फिर व्यू ग्रीवेंस स्टेटस का भी ऑप्शन आपको मिलेगा। और उसके बाद में हेल्प का ऑप्शन आपको दिया जा रहा है। हेल्प के अंदर आप अपनी जो भी क्वेरी है वो यहाँ पर आप टाइप करके सर्च कर सकते हो। अब इसका जवाब आपको कितना इजीली मिल सकता है या आपके आंसर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको आंसर मिलता है कि नहीं मिलता है, ये तो खुद को जब भी हम इसका प्रैक्टिकली इसका क्वेश्चन कोई देखेंगे तो ही हमें पता चलेगा रियलिटी। तो और उसके बाद में कुछ इस तरीके के हमारा डैशबोर्ड पे कुछ इस तरीके के, यानी कि कुछ काफ़ी हद तक उनको एक नए डिजाइन के अंदर अगर हम कंपैरिजन करें भी जो प्रीवियस जो पोर्टल था उसके अकॉर्डिंग हमने कुछ इसको हेडलाइट में यानी कि इसको मेन्यू बार में एक ही पट्टी पे इसको डिजाइन करने की कोशिश करी है। हालांकि काफ़ी हद तक इसके फीचर अभी भी अपडेट हो रहे हैं, तो हो सकता है उन्हें थोड़ा बहुत नए जो फीचर्स है अपडेट होने वाले हैं वो आ जाएंगे। तो दोस्तों अगर आप जैसे ही आप पुराने पोर्टल पे जाओगे और वहां पर आप इसमें कोई लॉगिन वगैरह करोगे तो जैसे आप लॉगिन वगैरह कुछ क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का एक मैसेज आ जाएगा। ये जो पुराना जो पोर्टल है, अब पुराने पोर्टल की बजाय अब आप इस नए पोर्टल की इस वेबसाइट पे जाके विजिट कीजिए और वहां पर आपको इसमें लॉगिन वगैरह करना होगा। लॉगिन करने के बाद में सारी इन्फॉर्मेशन आप अपने रिटर्न फाइलिंग के लिए, जो रिटर्न आपने फाइल कर रखी है उसको देखने के लिए, ई वेरीफाई रिटर्न करने के लिए, डाउनलोड प्री फाइल्ड एक्सएमएल जो डाटा आपने कर रखा है उसको अगर डाउनलोड करना है तो ये सारी फैसिलिटी आपको यहाँ से मिल जाएगी। तो दोस्तों ये था आज का कुछ नए पोर्टल का ओवरव्यू। ये नया ओवरव्यू आपको किस तरीके से लगा, नया पोर्टल आपको क्या आपको नया देखने को इसमें मिला है, अगर आपने इसको देखा है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करके भी जरूर बताना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।